हेलो वरियों आज हम देखने वाले देवान डाटाटाटाइप्स 30 days of code of hiker rank में डेवान डाटाटाटाइप्स यहाँ पे हमें input format में first line में integer दीए होंगी second में double और third में string और यहाँ पे हमें print करना है हम जो user से input ले रहे है और यहाँ पे पहले int double और string दिये है उनमें add करके हमें print करना है so first step is declare the second integer double and string variable यहाँ पे int दे और इसे scanner से लेने के लिए user से लेने के लिए scan.next int कुसी कर रहा हम scan.next int कुसी तरह double d-u-d-o-u-b-l-e double double दिये लेने d2 equal to scan.next d-o-u-b-l-e double string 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 यहाँ में line में दिये है तो scan.next line देना हो गया string ks2 is equal to scan of next line यहाँ पे next line हम लिखेंगे तो इसके पहले भी next line आना चाहिए यह रूल है इसका यूज करने के लिए scan.next line को अगर हम यूज कर रहे तो यहाँ पे हमें पहले लिखना होगा सो यहाँ पे फर्स टेप हो चुगे हम यूजर से integer double and string ले चुगे अब हमें with sum with i print करने है और double की sum with d string को कौन केनेट करना है yes के साथ सो हम next टेप देगे अब हम इसे print कैसे करेंगे sum of both integer को print करने ही लिए system.out.println सो हमारा फर्स्ट इंटीजर को i है और हमने जूसरा integer j user से लिए है तो यहाँ पे प्रिंट होगा i plus j यहाँ पे i कितना है 4 सो 4 plus यहाँ से user से हम कितना रह रहे है 12 value 12 value यहाँ पे j में store होगी और 4 plus 12 equal to 16 सो फर्स्ट लाइन print हो जाए है अब मैं दूसरे लिखने है दूसरे लिखने के लिए दबल को D2 यहाँ पे लिखने 4.0 D के लिखने 4.0 D के लिखने 4.0 D2 के लिखने लिखने 8.0 अब हम स्ट्रिंग को प्रेंट करेंगे 2.0 1.0 2.0 3.0 1.0 3.0 2.0 4.0 5.0 5.0 5.0 5.0 5.0 क्योंकि वो yes में store है और उसके आगे is the best place to learn and practice coding तो ये code था हमारा उसके बाद हम इसे run करके देखेंगे run the code run हो जुगा है submit the code submit भी हो जुगा है so इस तरह इस question को में approach करना है कर दुगा है